Welcome to अपनी रसोई, मैं संगीता।
आज मैं कुकर में chocolate cake बनाने जा रही हूँ, जो बिना Oven के बनेगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसके लिए लगेगी सामग्री कोकोआ पाउडर, शुगर पाउडर, मैदा, रिफाइन ऑयल, वेनिला एसेंस, एक कप दूध, दो छोटे चम्मच दही, खाबर सोडा एक चौथाई चम्मच, बेकिंग पाउडर एक हाफ चम्मच, कोकोआ पाउडर हाफ चम्मच और चेरी। सबसे पहले दो बड़े चम्मच हम रिफाइन ऑयल लेंगे, दो छोटे चम्मच दही लेंगे, दोनों को फेंट देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें शुगर पाउडर, एक कटोरी शुगर पाउडर को हम इसमें स्मूथ होने तक फेंटेंगे। अब हम एक हाफ कटोरी कोकोआ पाउडर यानी चार चम्मच और एक चम्मच हम कॉफ़ी पाउडर, ये दोनों को मिक्स करके फेंटेंगे और इसे अच्छे से चाल लेंगे। यहाँ पर इसे चाल कर लेना इसलिए ज़रूरी है कि हमें फ्लफी और स्पंजी cake चाहिए, तो हमें सभी चीज सामग्रियों को अच्छे से चाल कर ही इस्तेमाल करने होंगे। अब हम खावर सोडा को भी चाल ले रहे हैं और बेकिंग पाउडर को भी चाल ले रहे हैं। हाफ चम्मच बेकिंग पाउडर है, एक चौथाई चम्मच खावर सोडा है। अब इन सभी सामग्री को अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर हम दूध हाफ चम्मच, हाफ कप दूध डालकर इसे मिक्स करेंगे। एक बार में हाफ कप देंगे, फिर हम गुनगुने दूध का ही इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। और हमें इतनी सामग्री में एक कप गुनगुने दूध लगे हैं। देखिए, हमें दूध डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ज़्यादा फेंटना नहीं है, बस मिक्स कर लेना है। अब हम यहाँ पर दस से ग्यारह बूंद वेनिला एसेंस डाल रहे हैं। आप स्पून से डालिए तो लगभग हाफ चम्मच। अब एक कटोरी नमक, कोई भी नमक लेकर कुकर में फैलाकर इसमें स्टैंड डालेंगे ताकि कुकर जले नहीं। अब बैटर को डालने के पहले सबसे पहले cake वाले बर्तन में रिफाइन ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और तब बैटर को बिल्कुल बीच में डालेंगे। इस तरह जिस तरह हम डाल रहे हैं बिल्कुल इसी तरह डालेंगे ताकि बैटर चारों तरफ अपने से फैल जाए और साइड में लगे भी नहीं, ताकि cake अच्छे से कुक हो सके। अब हम बैटर पूरे डालने के बाद इसे टैप करेंगे। टैप करने से एयर बबल्स ये सब निकल जाएंगे।
cake में बुलबुले नहीं होंगे इससे। अब कुकर गर्म हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को हटाकर सरसी की सहायता से इसे कुकर में डालेंगे। कुकर काफ़ी गर्म है और इसे लगभग 30 मिनट हम कुक करेंगे। अब ढक्कन डाल के 20 मिनट में हम इसे बीच में चेक कर लेंगे कि हमारे cake बने हैं कि नहीं। कभी-कभी 20 मिनट में भी कुक हो जाते हैं। वोल्टेज हमें मीडियम ही रखना है, गैस के फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। 20 मिनट हो चुके हैं। इसे अब हम एक कांटे की सहायता से चेक करेंगे। कांटे में अगर चिपचिपापन है तो हम 10 मिनट इसे और कुक होने देंगे। अब 30 मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारे cake बिल्कुल पक चुके हैं और काफ़ी कलर भी अच्छे आए हैं और फूली भी है काफ़ी। अब सरसी की सहायता से इसे बाहर निकाल लेंगे और चाकू की सहायता से इसे प्लेट में निकाल लेंगे, पलट लेंगे। देखिए पीछे से भी cake कुक हो गई है अच्छे से और आगे से भी काफ़ी फूली हुई और स्पंजी cake बनी है। काफ़ी Soft है, बिल्कुल Soft cake तैयार हुई है। अब चलिए इसे काट कर हम दिखलाते हैं। आप चाहें तो इसे इस तरह भी खा सकते हैं और चाहे तो इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं। हम इसे डेकोरेट करने के लिए घर पर ही, घर की सामग्री से ही क्रीम बनाएंगे। इसके लिए हम सबसे पहले दूध लेंगे, एक कटोरी दूध। उसमें हम ओरियो बिस्किट छः पीस लिए हैं। इसे हम तोड़ लेंगे छोटे-छोटे टुकड़े में। दूध हमारे गर्म हो चुके हैं। हम ओरियो बिस्किट उसमें डालकर उसे चलाते हुए इसे घुलने तक पकाएंगे। देखिए हमारे बिस्किट और दूध आपस में मेल्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें फाइव स्टार टॉफ़ी को छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल रहे हैं। टॉफ़ी डालने के बाद हम इसे भी चलाते हुए इसे मेल्ट करेंगे। अब एक चम्मच कॉफ़ी को गर्म पानी में घोलकर डाल दिए हैं और छः चम्मच चीनी हम यहाँ पर डाले हैं। अगर मीठा पसंद हो तो चीनी बढ़ा लें। और एक चम्मच हम बटर डाले हैं। बटर से काफ़ी अच्छे कलर आएंगे। देखिए अब ठंडे होने के बाद इसे हम cake के ऊपर इस तरह से फैलाकर इसे डेकोरेट करेंगे। जैसे डिज़ाइन में मन हो वैसा डिज़ाइन लगाकर इसे डेकोरेट करें। देखिए cake हमारी बनकर तैयार है। आप भी इसे एक बार ट्राई करें और आपकी cake कैसी बनी है ये हमारे कमेंट्स बॉक्स में लिखकर भेजें। आपके कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहेगा। और देखिए काफ़ी स्वादिष्ट और स्पंजी cake है, बिल्कुल मार्केट की तरह। देखिए स्मूथ भी है, कलरफुल भी है, एकदम चॉकलेट वाली cake है। इतनी देर तक हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।